Hey Hi Guys, Welcome to YouTube तो आज की इस ओड़िवो के अ नर हम सिखेंगे कि किस तरह से हम C या C++ की मदद से Create और सकते हैं इस तरह की line थेक है? तो line को किस तरह से create करते हैं? वो चीज हम सिखेंगे आज की इस वीड़िवो के अदर बुरा details में सिखेंगे जानेंगे कि किस तरह से आप अपनी मन चाही पुजिशन में लाइन क्रियेट कर सकते हो वो चीज हम क्लियर करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर बहुत जादा इसी है ठीक है चिन लोगों को चलाना नहीं आता ग्राफिक्स वाली फाइल को devc++ के अंदर या फिर पारे में पता होना जरूरी है सबसे पहली है यह इन्ट विंडो ठीक है अगली चीज है line जिसकी line function जिसके मदद से basically हम हमारी line create कर रहे है और get ch की मदद से basically जो हमारी output है उसको hold कर रहे है ठीक है तो सबसे पहले है इंट विंडू का क्या मतलब है वो मैं आपको बता दू ठीक है तो जिस तरह से हमारी images का size होता है for example आपने देखागा 150 into 150 की image size दो या फिर होती है हमारे पास 500 pixel to 500 pixel की image उसी तरह से window का size होता है हमारे पास जैसे कि यह आ गया ठीक है यह एक window का size यहां पर मैं arrangement कर रहा हूं इसके size की तो basically यह एक window है हमारे पास ठीक है तो हम क्या करते हैं program के अंदर एक window का size create कर देते हैं हमारे बास एक window create करते हैं इसकी मदद से int window की मदद से create करते हैं एक window एक box जैसा और यह अंदर बस उस box का size है यह width है एक width है और एक height है सिरफ यह चीज़ के लिए काम आता है हमारे पास int window ठीक है तो paint open कर लीजेगा अपने pc में paint के अंदर जोगेगा ठीक है और फिर home से view के अंदर shift कीजेगा view के अंदर rural हो गए यहां पर scale उसको enable कर दो grid lines होगी उसको enable करो status bar को enable कर दो ठीक है तो हम बनाएंगे 500 by 500 का window ठीक है 500 by 500 का तो उपर आप देख सकते हो 500 लिखा हुआ है तो इस side से मैं क्या कर दूंगा 500 ले आऊंगा इसको 500 by 500 चाहिए हमको तो width तो हमने 500 करती ठीक है लेकिन height भी 500 करने पड़ेगी तो इस side आपको height के लिए मिलेगा scale में value 500 तो इसको उठाके 500 के बराबर कर दिया तो आगे यह 500 by 500 की हमारे पास एक इस तरह की image ठीक है बिल्कूल empty जिसको भी हम भरेंगे basically खुद ठीक है तो अब हम create करना चाहते हैं एक line किसी भी position के अंदर हम line create करना चाहते हैं for example suppose कीजिए हम यह line create करना चाहते है same sc की sc c++ की मदिद से ठीक है तो इससे create करने के लिए हमें दो चीज़े पता होनी चाहिए पहली चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि यह line start हो कहां से रही है starting point कहां से है और दूसरी चीज़ पता होनी चाहिए कि ending point कहां पर हमें पता है कि यह line यहां से start हो रही है और खतम यहां पर हो रही है ठीक है तो starting point हमें मिल गया और ये ending point भी हमें मिल गया अब हमें बता लगाने कि इसकी value है क्या इस image के इंदर इसकी value है क्या तो बहुत easy formula है ठीक है तो पहले starting point find कर लेते हम starting point को ढूबेंगे हम ठीक है जिन लोगोंने graphs बढ़े होंगे उनके लिए बहुत easy होगा उनको पता हो जो हमारे पास एक straight line होती है वो होती है y और इस तरह की सीधी जो line होती है वो होती है x-axis ठीक है तो y-axis और x-axis की मदद से हम पता लगाते है कि ये जो point है start कहां से हो रहा है ठीक है तो पहले y-axis पता लगा लेते हैं कि इसकी height है कितनी ठीक है तो y-axis हमको बता है कि ये horizontal वाल यह वाली इस तरह की ठीक है यह होती है y-axis तो यहां पर आप देख सकते हो y-axis के लिए इस side scale बना हुआ है 0, 50, 100, 150 ठीक है तो 0 से जो है यह start करेंगे हम ठीक है 0 से start किया हमने और वहां तक कि इस blue line को बनातेंगे जहां से जो है हमारा black line start हो रहा है तो यहां से यह start हो रहा है तो कहां से इसके अंदर क्या value आई यहां पर scale पर अगर आप देखोगे cursor move कर रहे हो तो आप वहां पर scale पर आपको value पता लग रही होगी basically नीचे भी आप देख सकते हो तो यहां पर जो यह point है हमारे पास तो y के अंदर जो value है वो 100 है तो y equal to 100 आएगा अब हमें अगली चीज़ धुणनी है कि x की क्या value है ठीक है तो x जो है एकदम सीजी वाली line है हरे इसको मैं किसी और color से denote करता हूँ orange color से चलो दिख जाना चाहिए दिखनी रहा तो purple color ले रहा हूँ मैं इसके लिए तो यह रह x-axis तो यहां यह रहा 0 ठीक है उपर आप देख सकते हूँ 0 इसको आप यहां से भी start कर सकते है क्योंकि 0 यह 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 यहां पर ठीक है जीरो और यहां से ले आए यहां तक और इस point पर जोड़ दिया तो यह था क्या x-axis और x-axis की आपको उपर की तरफ के दिखाई दे रह है तो इसका point आपको मिल रहा है almost 130 के बास 130 के बास तो x equal to 130 हो गया ठीक है तो इस तरह से हमने starting point निकाल दिया अब हमें ending point भी इसी तरह से same process से निकाल रहा है बहुत easy है तो सचे पहले x को निकाल लेते हैं फिर से ठीक है तो x हमें बताए कि एक सीधी वाली line है इस तरह की line ह है तो यहां starting से हमारी image की starting से एक line लगा देंगे कहां तक जहां तक जो है हमारी वो black वाली line है वहां तक touch करवा दिया और फिर उपर जाके एक और line लगा देंगे यहां से कुछ इस तरह से ठीक है तो यहां पर हम पता लग गया किसकी जो x है वो है almost x equal to 410 ठीक है और जो y है वो उपर से पता लगेगी तो यह रहा 0 और यहीं पर पता लग जाएगा ठीक है तो यहां पर यह रखा तो इसका जो y है वो आया almost इतना ही y भी इसका लग भग 410 है ठीक है तो values हमें पता लग गई है हमारी line की यह रही ठीक है अब मैं formula यहां पर लिख देता हूँ ठीक है line के लिए तो line function लगेगा ठीक है इसके अंदर जो है values आती है सरसे पहले आप starting point की वहली लिखे होगे जो की है x 0, x1 लेलो चलो x1 ठीक है अगली जो है y1 होगी ठीक है यह वाला point का निकाल रहे हैं सरसे पहले यह वाली point की वाली दे रहे है उसके बाद x2 जो end point है ठीक है और y2 easiness के लिए आप इस तरह से लिख लो इस चीज़ को x start वाला ठीक है y start वाला और x e end वाला और y e end वाला ठीक है तो इस तरह से हम सारी values लिखेंगे इस formula के अंदर और यह जो graph है हमारा 500 by 500 का था तो चलो अब यहां पर coding start करते हैं ठीक है सिर्फ head of file लगी है वहां पर graphics.h ठीक है बाकी main function वैसा ही है अब सरसे पहले हम size बनाएंगे हमारी window का तो window बनाने के लिए हम क्या लिखते है i and it window ठीक है और parenthesis और यहां पर हम क्या देदेंगे उसको width and height width दोंगा 500, height दोंगा 500 last में semicolumn और यहां पर comment डाल देता हूं कि creating line अब formula हमें बता है line लगेगा parenthesis और इसके अंदर values आएंगी तो सरसे पहले value काम सी आएगी यहां पर लिखा है xs यानिकि x starting value तो x की starting value क्या है 130 और ys y की starting value क्या है 100 तो इसके अंदर value आएगी 130,100 तो 130,100 लिख देते है 130,100 ठीक है उसके बाद end की value ढूंड़नी है में यानिकि x का जो end है वो कहां पर हो रहा है यानिकि हमारी line का जो end है उसके point की values ढूंड़नी है तो x e ठीक है x e डूंडेंगे अब तो x e है यहाँ पर 410 और y e जो है वो है 410 ही है ठीक है 410 410 and that's it और last में हम चाहते हैं कि हमारी जो output है दिखे हमें अच्छे से तो get ch ताकि hold करके रखे वो value को and execute and compile और same वैसी की वैसी line बन कहानी चाहिए जैसी हमने यहाँ paint में बनाई थोड़ा बहुत फरक हो सकता है because paint के अंदर काम कि है हमने कोई photoshop के अंदर नहीं ठीक है और एक line हमने create कर ली ठीक है तो बिल्गुल same वैसी की वैसी line बनी जादा फरक भी नहीं है इन में ठीक है तो इस तरह से आप basically बड़े अराम से किसी भी तरह की line को बना सकते हो अगर आपको X shape बनानी है इस तरह की X shape ठीक है black color में draw खटा हूँ X shape तो यहाँ पर आपको बता है कि क्या हो रहा है यहाँ पर दो lines लग रही है तो सबसे पहली line यह वाली है दूसरी वाली line यह वाली है तो सबसे पहले पहली वाली line का starting points ढूंडो X and Y फिर दूसरी वाली के ढूंडो फिर तीसरी वाली के ढूंडो ठीक है और इस तरह से बस line में फिर C++ में जाके लिखते हो यह जो भी लिखना है line आपको ठीक है सेम वैसे ही लिखोगे, बाकी कोई फरक नी पड़ेगा और X बन जाएगा आपके पास बस ये points आपको ढूलने है और बड़े राब से आप ड्रॉ कर सकते हो किसी भी position में, किसी भी type की line को, ठीक है, thank you so much for watching this video, कोई question है तो comment section में पूछ सकते हो ग्यारा मिनिट ले लिए इस चीज के लिए हाला कि 3 मिनिट की चीज है लेकिन मने थोड़ा डीपली समझाने की कोशिश ही, तो उस वज़े से टाइम लग गया so thank you so much for watching this video please like, share and subscribe, कोई question हो तो comment section में पूछ सकते हो, bye bye, take care कर दो कर दो कर दो कर दो